असलाम अलाइकुम व्यूवर्स वैलिकम बैक टू मैं चैनल सो गाइस आप लोग सब ठीक थाख होंगे आज जो है काइस मापलू के लिए बहुत ही दबर्दस रैसे भी लेकर आई हूं और यह बच्चों की बहुत जादा फ्रेवरेट होती है और यह बहुत ही मज़दार होत एक डौ रड़ी करनी होगी और आज हमें इसे बिना ओवन के बना रहा है तो यह और भी असान होगी तो इससे बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे यहां पर एक अदत बावल और इसमें हम डालेंगे कि यह हमारे पास यहां पर है वन टेविल स्पून बटर देखें कितन अब हम इसमें डालेंगे जल्दी से हमारा यह वन एट कप मतलब टू टेविल स्पून लेवल्ड हमाई पास यहां पाउडर चूगर है देख लें बिल्कुल पाउडर है और लेवल्ड है देख सकता बिल्कुल लेवल्ड है और आपको एक में बात बता दूं जब भी आप पाउडर चूगर या मैदर कोई भी ऐसी चीज आप जब मेंजिंग कप में डाल रहे हो तो आप उसे डालें स्पून से अगर आप ऐसा ही मैदर के थैले में या डब्बे में डालके ऐसे निकालके ऐसी ला लेंगे ना तो फिर वह जादा हो जाएगा जादा कॉंटिटी मे एकदम एयरी बनान है तो हम स्पून करके डालेंगे फिर से लेवल ऐसे करेंगे स्पून के पीछ अले साइट से तो यह चली जाएगी यह तो टेबल स्पून है और टूटेबल स्पून लेवल डेवल तो यह हमारी चली गई अब इसे हम इतनी देश तक मिक्स करेंगे कि यह कितना क्रीम हो चुका है कितना क्रीम हें अब चूह हमें क्या पढ़ना है अब इसमें दालेंगे अपने ड्राय इंगे तो फन्तिंस क्वेश उनने के लिए सबसे पहले इससा पैच्पूला को हम भंटा देंगे यहाँ पर हमारा यह बटार और चीनी बिल्कर साइश स मिल गया है अब सबसे पहले हम इस पर रख लेंगे एक चन्नी तो यहां पर चन्नी यानि के स्टेनर हमार आ गया है और अब इसमें हम डालेंगे वन फोर्ट कप मतलब फोर टेबल स्पून लेवल्ड है यहां पर कॉर्ण फ्लॉर और यह आपका चन्ना होना चाहिए लेकिन अब भी हमना चाना ही नहीं है इसलिए हम इसमें डालेंगे यह हो गया हमारा और अब यह हमाई पास मैदा और यह मैदा जो है हमाई पास वन एट कप है वन एट कप मींस टू टेबल स्पून और लेवल्ड है तो यह डाल देंगे आपने हर चीज बेकिंग में लेवल्ड देंगे और यहां पर हमारे पास हाफ टी स्पून बेकिंग पाउडर बेकिंग पाउडर इसको पुलाने के लिए है और यह हाफ टी स्पून यह डाल देंगे और यहां पर हमारे पास है 1-8 cup मतलब 2 टेबल स्पून लेवल मिल्क पाउडर क्योंके हम मिल्की मिल्की मिनी कुकीज बना रहे हैं इसलिए हमने आपर मिल्क पाउडर इसतामाल किया तो यह 1-8 cup चला गया हमारा ठीक है यह सारा हमारा राइंग विडियेंट्स जा चुक है ताके हम सारी चीदों को एक दफा चान लें अहां टा देंगे अब जो है यहां पर हमने जो इंवीडियेंट्स जा ले हैं इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है तब तक जब तक के यह इसके ग्रैनियूस बनाना शुरू हो जाए यानि यह इसके चोटे-चोटे टुक रहना कि अभी हमने लिक्विड नहीं डाला है ज्यादा लिक्विड था लेकिन उसमें पाउडर चुकर डालके उसे क्रीमी कर दिया लेकिन आप यह वापिस से ब्राय होने लग तो अब देखें अब इसे एक डो भी फॉर्म में करने के लिए हमें जब भी ऐसी हमें पानी आड़ करते हैं बलके इसके शिवाए हम एक तया समय मिलक तो इस में हम डालेंगे मिलक और वह बहुं alkaline टार के में हरा भी होसकता है बहुत alkaline कर दालें एक सांड़ा डाल दिया तो फिर नहीं को तो यहां मारा हम मिलक तोबावाना अट करता है अब इसे हम मिक्स करता है कि यह एक डो की फॉर्म में आ रहा है या नहीं आ रहा है तो फिर इसे हम ऐसे ही गुंदेंगे नहीं आ रहा है तो फिर थोड़ा सा दूद इसमें और डलेगा अब देखें यहां पर हमाया सारत हो चुका है हर तरफ हमें यह चटी-चटी खुटिया नदर आ रहे हैं अब यह हम दालेंगे और मुझे लगता है यह पूरा चला जाए लेकिन अभी भी मैं इसमें हलके-लके करके आड़ करें ताके हमारी यह डो खराब ना देखें यह लेकिन अब इसे तरीके साथ में भी आज़ देखने में आपको मुझे आप भी देखेंगे ने वीडियो में तो देखें यह बिल्कुल दूर कव्लेवर कर लेकिन और देखें यह दो कि फोर्म में आ रहा है ल्के-वाव इतना मिलकी और इतना मुझेदार सास का प्यारा सा यह इसकी कंसिस्टेंसी डो वाली फॉर्म आ रही है यह बस इसे थोड़ा सा दवाएंगे हम इस ताही किसे यह देखें है यह मारी डो बन चुकी है अब क्या करेंगे हम इसको साइप पर करेंगे इसे हम हाथ सच्छे से बुल देखें वाव इतनी सॉफ्ट है कि आपको बता नहीं सकती बहुत अबस्ट और मज़दार की डो बच देखें विल्कुल रैडी है हमारी दूद जो है हमारा पर बज गया है अभी यह दूद हम इस् केज़ाय दूध ब्रशन हनों ब्रशनिजी जेह अब इसे हम कुक करने की तारह चाहिए है कैसल यह हमारा बिल्कुल चाहि बिल्कुल है नुद जोर फैर डल गेह है थोड़ा सभूलग लागल लेकिन सभी बिल्कुल है इतना होना चाहिए तो तो लग को देखर लग बहुत ही जबरदस्त डो बनी है और मैंने अच्छी रोनी बनाई तो आपको मुझे बताना था कि इतने ज्यादा अच्छी बनाई तो अब इसकी हम बॉल्स रेडी करेंगे तो मैं कटिंग बोर्ड लगाते हैं तो यहां पर मैंने ले लिया है कटिंग बोर्ड और इस पर हम अपनी डोग को तो जाएं साथ लंबा करेंगे वैसी बहुत सौफ्ट है तो यह अच्छे सोरी देखें इसको हम अभी रग दता है तेसी डोगों बहुत जादा हमें न पतला नहीं करना अब मैं क्या करूंगी कि इसे हम कट करेंगे इसे हम थोड़ा थोड़ा कट करेंगे जाना से पतला लग रहा है जाना करने भी इस तरही के से इसकी बॉल्स पनाएंगे यह देखें यह हमारी कुकी डो रेडी है तो इसी तरही के से बना बना के रखते जाएंगे अब इसका भी बना लेंगे तो देखें यह बॉल्स हमारी सारी रेडी है अब इसे हम किसी ट्रे पर जिसमें हमें बेक करने है उदर ट्रांसफर कर देंगे देखें के अलुमेनियम का है एक धकन इसाल पर मैं ऑइल ग्रीस कर रही हूं जह ताके हमारे यह जो कुकीज है और जिपके ना अच्छे समने यह मेरे पास ओई था तो लेकिन घी ग्रीज किया है जी क्योंकि है सेट हो जाता है और और जाना बहता रहा तो अब हम क्या करेंगे इसे जो है कीज़ कुकीज को के उपर रख देंगा आसे आप में देख हूब हैपनी जो बना लोग से बनती भाईा एशार पाउडर थे तो मुझे यह ऩी जो उछ केशा लगता है तो सिंपल भी बनासाद है है अगर आप को कर दो कि रिखके हैं सारे कुकी तो इसक्स पूलेंगे तो न्हें दो डाला उसक्ति में पूलेंगे तो मैंने तो दो डाला को पूलेंगे तो इसलिए मैंने थोड़ा डूर-दूर रखाए, कितने जबरदस color के लव रहे है, बिल्की है, तो यह हमारा बिल्कुल ready है, अब हम पतीली की तरफ चलता है, तो यहांपर देखे, पतीला हैं बहुत बड़ा सा ले लिया है, और यह काफी बड़ा पतीला है, और इसमें हम अपनी ये बिस्किट्स डाल देंगे और फिर अब इसमें हम इसको ढग देंगे और इसका हम चूलाओन कर देंगे लो फ्लेम पर चूलाओन करेंगे शुरू में हमें 5-10 मिनट के लिए में में 15 2 लिया तक तंप outrageous मिनट युद्ध बरम करें में in eo ने युद और फिर आपने बिसकिट बना रहे हूं केख बना रहे हों केक बना रहे हो में फंधर 125 कोभिष कहंट लगता हैं लिए आपने दस मिनट बात कोल के चैक करना है आपने शुरू में बिल्कुल नहीं खोलना तो इसका हम फ्लेम ओन कर दता हैं और इसे हम ढ़क जयता है तो इसे मैं ढख रियों हो भी बिल्कुल सइसे ठाइँ यह हम इस पर ढख रहा हैं लिए अब यह जो डिया है तो अगर आपके पास पतला होगा या जिसमें आप बनाना या पतीली वाग्म है तो आपने पतली है तो बहुत जादा हाई नहीं रखने है अगर मोटी है तो हाई रखेंगे शुदू में थोड़ी दर तक के लिए तो मैं भी आपर हाई रखने है तो गरम जब हो जाएगी मि अबने और गॉकिस मारे कुटी इतना जबरदस्त बने हैं और वी इतना शांदार आए कि मैं आपको बता नहीं सकती जाए देखें इस का बनाना या रखना है पार से ए इस तरीक्टा यह कई थे। हम ब्रावन इस तारीके से एंडर में आना इस दोड़ी ए मैं पताने सकती तो मैं जहूं आपको इसे टेस्ट भी करके बताती हूं कि यह कैसा बना है कमाल हो गया कमाल बिल्कुल मुझे ऐसा लग रहे है कि जैसे मैं मिल्क पाउडर खा रहे हूं इतना मिल्की इतना मज़दार से फ्लेवर का है तो मैं आपको बदाने सकती है और हमने सबसे बड़ी बात यह कि लिए तो बहुत ही शांदार बना है आपने ऐसे ट्राइव जरूर करना है और मुझे कमेंट्स में फ्रीडबैक जरूर देना है कि आपको ए रेसीपी कैसी लगी और आप इसे ट्राइव जरूर कीजिए कि बहुत ही शांदार बना और अगली वीडियो तक के लिए अला हाफिज